So hello everyone, welcome to the HOMEO MEDICOS YouTube channel. तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर। और वैसे तो मैं लास्ट लेक्चर तक में बता चुका था कि हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर क्या है, लेकिन मैं एक बार फिर से है ना इसको है ना और डिटेल में है ना इसको समझाना चाहूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले ये जो लाइन है इसमें ये है कि ग्रोथ या development and cure are centrifugal and never centripetal, ये कहा था एच ए रॉबर्ट्स ने, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो क्योर है वो हमेशा जो होती है वो सेंट्रीफ्यूगल मैनर में होती है, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ है ना होती है, कभी भी वो सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीपिटल मैनर में नहीं होती, यानी कि बाहर से अंदर की साइड नहीं होती। ओके, सो नेक्स्ट इसमें जो पैरा में है वो ये है कि हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर जो है उसको law of direction of cure भी कहा जाता है, ठीक है। यानी कि और जो हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर है वो हमें है ना एक बताता है कि जो है क्योर है वो किस डायरेक्शन में हो रही है, किस डायरेक्शन में होती है, ठीक है, या क्योर जो होती है किस पाथ को फॉलो करती है, ठीक है। तो इसी वजह से इसको law of direction of cure कहा जाता है, ठीक है, हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर को। ओके, और then आगे ये है कि जो हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर था ये दिया था एक फेमस होम्योपैथ थे डॉक्टर हेरिंग, इन्होंने दिया था। ओके, एंड जो डॉक्टर हेरिंग थे उनको फादर ऑफ अमेरिकन होम्योपैथी भी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है कि अकॉर्डिंग इस लॉ के अकॉर्डिंग जो पेशेंट है है ना, जिसको हमने है ना सिमिलम रेमेडी दी है, उसके अंदर जो क्योर है वो किस तरीके से होती है, तो उसमें लिखा गया है कि the cure take place from above downwards, यानी कि है ना क्योर जो होती है वो ऊपर से नीचे की तरफ होती है, फ्रॉम विद इन आउटवर्ड्स यानी अंदर से बाहर की तरफ होती है, from the more important organ to less important organ, यानी कि जो मोर इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है है ना वहाँ वो सबसे पहले क्योर होगा एंड then फिर है ना बाद में होगा लेस इम्पॉर्टेंट ऑर्गन जो है वो क्योर होगा। और जो reverse order of their appearance, यानी कि जिस ऑर्डर में है ना जो डिसीजेज आई हैं उसके रिवर्स ऑर्डर में जो है वो क्योर होगा। ओके, और then next जो है इसमें और वो ये है कि in the writings of Hahnemann, देखो और हैनीमैन ने जो अपनी मेन राइटिंग्स है ना लिखी थी, उन्होंने उन्होंने भी है ना उसमें मास्टर हैनीमैन जो थे उन्होंने भी है ना ये चीज़ है ना ऑब्जर्व की थी कि जो क्योर होती है ना तो उसमें क्या है कि जो सिम्टम्स जो होते हैं ना वो रिवर्स ऑर्डर में है ना और डिसअपेयर होते हैं, ठीक है। यानी कि और जो अपनी मेन राइटिंग्स में हैनीमैन ने भी ये बात कही है कि उन्होंने ऐसा ऑब्जर्व किया है कि जो सिम्टम्स हैं वो जो पहले सिम्टम्स आए थे सबसे पहले आए थे डिजीज़ में, वो सबसे बाद में है ना क्योर हो रहे हैं, और जो है मतलब सबसे बाद में आए थे सिम्टम्स ना वो सबसे पहले क्योर हो रहे हैं। ऐसा मास्टर हैनीमैन ने अपनी मेन राइटिंग्स में लिखा कि ऐसा मैंने ऑब्जर्व किया है, ठीक है।
तो आगे भी है ना इसी में वही लिखा हुआ है कि जो ओल्ड सिम्टम्स है वही है ना। हाँ, इसमें एक और मेन लाइन है, इस पर आप है ना बहुत ध्यान दीजिएगा कि the recurrence of old symptom after administrating a remedy is a good indication, ठीक है। और इस चीज़ का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए हम किसी पेशेंट को मेडिसिन दे रहे हैं, है ना, और उस मेडिसिन देने के बाद जो उसके पुराने सिम्टम्स हैं, उसके अगर पुराने सिम्टम्स है ना वापस आ रहे हैं, है ना, तो फिर ये एक अच्छा इंडिकेशन माना जाएगा। और इससे हम ये भी है ना कह सकते हैं या हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्योर जो है वो सही मैनर में हो रहा है। और मैं इसका चलो एक रीज़न समझा देता हूँ कि इसका रीज़न क्या होता है। देखिए, जब मान लो है ना क्रॉनिक केस है, ठीक है, क्रॉनिक केस में क्या है कि आपने है ना मतलब है ना एक पूरी कंप्लीट केसिंग की एंड then एक परफेक्ट है ना सिमिलिमम निकाली, ठीक है। जन जब आपने एक परफेक्ट सिमिलिमम निकाली है ना और उसको पेशेंट को दिया, तो पेशेंट का क्या था कि जो उसके सिम्टम्स सप्रेस्ड हो रखे थे, है ना, यानी कि वो जो सिम्टम्स थे जो कि उसने बहुत टाइम तक है ना सप्रेस कर रखे थे, है ना, अपनी बॉडी में, फिर चाहे वो नेचुरल सप्रेशन हो, वो चाहे आर्टिफिशियल सप्रेशन हो, है ना, तो वो जो सप्रेशन की वजह से उसको जो क्रॉनिक डिजीज़ हुई है, तो वो जो सप्रेस्ड सिम्टम्स थे ना वो उसके है ना बाहर आ जाते हैं, ठीक है। और हमें याद रखिए कि हमें क्योर में क्या करना होता था, हमें क्योर में जो प्रेजेंट सिम्टम्स हैं उनके साथ साथ जो सप्रेस्ड सिम्टम है उनको भी है ना क्योर करना होता था। तो उन सप्रेस्ड सिम्टम को हम क्योर कब कर पाएंगे, जब वो सिम्टम्स बाहर आएंगे तब ना, ठीक। तो यही है कि जब किसी भी पेशेंट को हम लोग है ना मेडिसिन देते हैं तो अगर उसमें पुराने सिम्टम्स है ना वापस आ रहे हैं, यानी कि जो सप्रेस्ड मतलब बहुत पुरानी डिजीज़ थी क्रॉनिक है ना, उस टाइम पे जो शुरुआत में उसकी कभी सिम्टम थे ना, वो अगर वापस आ रहे हैं तो ये एक काफ़ी अच्छा इंडिकेशन माना जाता है, ठीक है। आगे है कि जो हेरिंग लॉ ऑफ क्योर है वो एक कंपस की तरीके काम करता है, ठीक है, एक नेविगेटर है ना, एक नेविगेटर की तरीके काम करता है। जैसे समुद्र में जो सेलर्स होते हैं ना वो एक कंपस लेके चलते हैं जो फॉर नेविगेशंस की है ना रास्ते पता करने के लिए, उसी तरीके से जो हेरिंग लॉ ऑफ क्योर होता है वो हमें है ना पाथ बताता है, पाथ ऑफ क्योर, कि जो है क्योर किस डायरेक्शन में है ना जा रही है, क्योर का जो है पाथ क्या है, ओके, या क्योर हो भी रही है यानी जैसे कि हम लोग कहते हैं ना कि कई सारे रास्ते हैं भाई, अगर जैसे जैसे मान लो हम रास्ते पे है ना चलते जाते तो हमें वो आ, आ, जो लिखा नहीं होता, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ से अलीगढ़ जा रहा हूँ, ठीक है, तो बीच बीच में एक साइड में है ना स्टोन्स से बने होते हैं जिस पे लिखा रहता है अलीगढ़ है ना पचास किलोमीटर अलीगढ़ है ना चालीस किलोमीटर अलीगढ़ है ना और दस किलोमीटर अलीगढ़ है ना पाँच किलोमीटर, इस तरीके से।
तो यही है कि जो हेरिंग लॉ ऑफ क्योर है वो एक कंपास की तरीके का काम करता है, एक नेविगेटर की तरीके का काम करता है कि यानी कि वो ये बताता जाता है कि हाँ क्योर किस डायरेक्शन में जा रही है, क्योर हो रही है या नहीं हो रही, या फिर कितनी मतलब हो रही है, है ना, इससे हमें ये पता लगता है, ठीक है। तो जो हेरिंग लॉ ऑफ क्योर है उसको चार स्टेप में है ना बांटा गया है, ठीक है, यानी कि चार स्टेप्स में आ, हम समझ सकते हैं कि क्योर जो है वो हो रही है या नहीं हो रही है, है ना, या फिर हो रही है तो है ना कितनी हो चुकी है या किस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। और जो हर स्टेप है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर का वो एक्सप्लेन करता है सेम प्रोसेस ऑफ क्योर, ठीक है, यानी कि हर स्टेप बताता है कि भाई क्योर हो रही है, है ना, ये ओके। देन आगे क्या लिखा है कि आगे और इसमें एग्जांपल्स भी दे रखे हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ओके। तो फिर अब हम चलते हैं जो चार स्टेप है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर के उसकी तरफ, ठीक है। तो जो हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर का जो पहला स्टेप है क्योर का वो है कि क्योर जो होती है वो होती है फ्रॉम अबव टू डाउनवर्ड्स, यानी कि क्योर हमेशा होती है ऊपर से नीचे की तरफ, ठीक। मैं इसको समझाता हूँ कैसे कि जब हम लोग है ना किसी भी पेशेंट को है ना सिमिलिमम रेमेडी है ना देते हैं तो जो अनाइलेशन ऑफ सिम्टम्स जो होता है ना वो हमेशा होता है प्रॉक्सिमल एनाटॉमिकल पार्ट से डिस्टल एनाटॉमिकल पार्ट्स की तरफ, है ना, यानी कि ऊपर से हमेशा है ना नीचे की तरफ होता है, ठीक है, ओके। द सिम और जो सिम्टम्स डिसअपेयर करते हैं यानी जो सिम्टम्स जो है वो गायब होते हैं वो from axial part to the appendicular part of the body, ठीक है, यानी कि जो सबसे पहले जो सिम्टम्स गायब होते हैं वो होते हैं फ्रॉम एक्सियल पार्ट, है ना, एंड then जो सिम्टम्स गायब होते हैं वो होते हैं from appendicular part, okay. If such thing is observe, है ना, it indicate, अगर हमें ऐसी चीज़ दिख रही है यानी कि जो सिम्टम्स है पहले है ना एक्सियल पार्ट से है ना मतलब है ना गायब हो रहे हैं, देन फिर अपेंडिकुलर पार्ट से है ना गायब हो रहे हैं, है ना, या फिर जो सिम्टम्स हैं वो हमें पहले जो प्रॉक्सिमल पोर्शन है, प्रॉक्सिमल एनाटॉमिकल पार्ट्स है ना, वहाँ से सिम्टम्स है ना पहले गायब हो रहे हैं, एंड देन धीमे धीमे नीचे धीमे धीमे है ना जो सिम्टम्स है ना गायब होते होते नीचे की तरफ आते जा रहे हैं कि नीचे से भी फिर धीमे धीमे गायब हो रहे हैं। तो इस ये एक अच्छा इंडिकेशन है कि हाँ जो हमने रेमेडी है ना सिलेक्ट की थी वो अच्छी रेमेडी है ना सिलेक्ट की थी, और अच्छी होम्योपैथिक रेमेडी है ना सिलेक्ट की थी होम्योपैथिक पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके। एंड वो जो रेमेडी है हमने जो चूज़ की थी वो बहुत ही अच्छी तरीके से है ना काम कर रही है, ओके। तो अगर हम इसका एक एग्जांपल की तरीके इसका एक एग्जांपल को लेके है ना चले तो इसमें दिया हुआ है कि if a patient suffering with polyarthritis, ठीक है, अगर कोई पेशेंट है जो कि पॉलीआर्थराइटिस से सफ़र कर रहा है, ठीक है, और उसको हमने ना एक क्यूरेटिव मेडिसिन दी, ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा कि द जॉइंट्स आर, हमने क्या देखा कि the joints that are close to the trunk, है ना, यानी जो जॉइंट्स थे, जो ट्रंक जो थी है ना, यानी प्रॉक्सिमल पार्ट है ना, उसके जो पास में जॉइंट थे है ना, वो उनमें सबसे पहले आराम मिला, and the joints away from the body है ना, यानी कि जो हमारी लोअर एक्सट्रीमिटीज़ हैं है ना, उसमें जो है मतलब है ना बाद में आराम मिला, ठीक है। In the joints away from the body यानी डिस्टल, है ना, मतलब यानी उनमें बाद में आराम मिला, ठीक है, ये चीज़ हमने देखी। Moreover the joints of the upper limb will be freed first, यानी कि और हमने उसमें ये देखा कि जो अपर लिम्ब के जॉइंट्स थे यानी प्रॉक्सिमल पार्ट वाले हैं ना, वो सबसे पहले उनमें आराम मिला, वो सबसे पहले फ्री हो गए, है ना, और फिर उसके बाद में जो लोअर लिम्ब के जॉइंट थे है ना उनमें आराम मिला, ठीक है। तो ये चीज़ हमने देखी कि एक पॉलीआर्थराइटिस का पेशेंट था, हमने उसको है ना क्यूरेटिव रेमेडी दी, तो हमने उसमें ये पाया कि जो है ना प्रॉक्सिमल पार्ट वाले जो उसके जॉइंट थे उनमें वो उससे पहले आराम मिला, और जो है ना डिस्टल पार्ट वाले जॉइंट थे यानी लोअर एक्सट्रीमिटीज़ थी है ना, उसमें उसको बाद में आराम मिला। ओके, तो ये था फ्रॉम अबव टू, तो यहाँ से हमें देखा कि जो क्योर होती है वो होती है फ्रॉम अबव टू डाउनवर्ड्स, ठीक है। और इसके पीछे का लॉजिक क्या है, अब कोई पूछे कि हाँ इसके पीछे का लॉजिक क्या है अबव टू डाउनवर्ड्स वाले का, तो इसके पीछे का लॉजिक ये है कि जो अपर क्वाड्रेंट होता है ह्यूमन बॉडी का, उसमें मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं जो कि वाइटल होते हैं फॉर लाइफ, ठीक है। और जो क्यूरेटिव रेमेडीज होती है वो फ्री करती है सबसे पहले वाइटल पार्ट को, है ना, और फिर उसके बाद अदर पार्ट को, ठीक है। इसको हम कुछ ऐसे समझ सकते हैं कि जो अपर क्वाड्रेंट होता है हमारी बॉडी का, उसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं, यानी कि हार्ट होता है, लंग्स होते हैं, ठीक है, इस तरीके के होते हैं, है ना। तो वो क्या भाई, वो हमारी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो सबसे पहले जो क्योर होता है वो सबसे पहले हमारी जो वाइटल ऑर्गन्स होते हैं, जो हमारी लाइफ के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं, उनको पहले है ना फ्री कराता है डिजीज़ से। देन फिर जो है लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स होते हैं हमारी बॉडी के, मतलब वाइटैलिटी, मतलब हाँ ठीक है कि इनके बिना भी काम चल जाएगा, देन फिर वो उसको फ्री कराता है। ओके, देन नेक्स्ट है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर का नेक्स्ट पॉइंट है कि क्योर जो होती है वो होती है फ्रॉम विद इन आउटवर्ड्स, यानी अंदर से क्योर जो होती है वो देखने को मिलती है हमें अंदर से बाहर, यानी फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, देखो होम्योपैथिक फिलोसफी, होम्योपैथिक फिलोसफी के अकॉर्डिंग जो डिजीज़ होती है वो सबसे पहले होती है इंटरनल मैन को, ठीक है, इंटरनल मैन यानी वाइटल फोर्स को, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो अकॉर्डिंग टू होम्योपैथिक फिलोसफी जो डिजीज़ होती है वो सबसे पहले क्या करती है, जो हमारी वाइटल फोर्स होती है यानी जो हमारा इंटरनल मैन होता है ना उसको अफेक्ट करती है। तभी तो वो जो वाइटल फोर्स जब डीरेंज हो जाती है तभी तो फिर वो सही सिम्टम्स वगैरह देती है, ठीक है। तो जब सबसे पहले इंटरनल मैन यानी वाइटल फोर्स डीरेंज होती है और फिर वही डीरेंज्ड वाइटल फोर्स रिफ्लेक्ट करती है अपने आप को ऑन द आउटर मैन, यानी कि सबसे पहले हमारी वाइटल फोर्स है ना डीरेंज होती है और फिर वो डीरेंज वाइटल फोर्स जो होती है वो साइन एंड सिम्टम्स देती है हमारी एक्सटर्नल बॉडी पे, यानी कि आउटर मैन पे, ठीक है, यानी कि अनाटमिकल ऑर्गन पे। ओके, तो इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो ये जो डिरेंजमेंट होता है ना वो सबसे पहले शुरुआत होता है वाइटल फोर्स में, ठीक है। तो यानी सबसे पहले वाइटल फोर्स है ना डिरेंज हुई, और उसके बाद जो सिम्टम वाइटल फोर्स जब डिरेंज हुई तो उसने जो सिम्टम्स पैदा किए हैं ना डिजीज़ के, वो हमें है ना देखने को मिलते हैं as outwardly reflected picture of the internally deranged vital force, ठीक है। वो फिर हमें है ना बाहर की तरफ है ना हमारी स्किन पे, हमारे ऑर्गन्स पे है ना देखने को मिलते हैं। जब हमारी इंटरनल वाइटल फोर्स डिरेंज हो गई फिर उसने साइलेंट सिम्टम्स देने शुरू किए ऑन द एक्सटर्नल बॉडी, यानी कि लाइक ऑर्गन्स है, है ना, और स्किन है, ऐसा ऐसा का, ठीक है, ओके। देन आगे है the curative process in the nature is from centre to periphery, यानी कि जो नेचर में भी जो क्यूरेटिव प्रोसेस पाया जाता है वो पाया जाता है फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी, यानी कि अंदर से बाहर की तरफ, ठीक है। और जो होम्योपैथिक रेमेडी है वो भी है ना सबसे पहले क्या करती है, होम्योपैथिक रेमेडी भी सबसे पहले जो inner man, inner vital organs हैं, ठीक है, इनर वाइटल ऑर्गन्स हैं ना, और उस पर है ना काम करती है, उसको है ना फ्री करती है, उसमें आराम दिलाती है, देन फिर जो है outer parts of the body में आराम दिलाती है, ठीक है। और आगे ये है कि जब हम लोग होम्योपैथिक है ना, जब हम लोग है ना होम्योपैथिक रेमेडी है ना सिलेक्ट करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि जो किंग्स जनरल सिम्टम्स थे, ठीक है, यानी जो सिम्टम होल जिन्हें कहते हैं ना कि होल बॉडी सिम्टम्स जो होते हैं ना, उनको जो है मतलब है ना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, है ना, देन द पर्टिकुलर सिम्टम्स. यानी पर्टिकुलर सिम्टम क्या होता है, जो बॉडी के पर्टिकुलर पार्ट के लिए होते हैं ना, जैसे कि मान लो कोई पर्टिकुलर ऑर्गन से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है, है ना। <coughs> तो इसमें ये कहा गया है कि जब भी हम लोग है ना होम्योपैथिक है ना रेमेडी है ना सिलेक्ट करते हैं तो हम लोग जो केंट के जनरल सिम्टम होते हैं, यानी कि जो होल बॉडी सिम्टम्स होते हैं ना, उसको हम लोग है ना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, है ना, as compare to particular symptom, यानी कि पर्टिकुलर ऑर्गन के सिम्टम्स को, ओके। और वंस द क्यूरेटिव, और जब ये जो क्यूरेटिव प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है तो क्या होता है कि the general symptom improve first. तो हम लोगों को देखो ये चीज़ इसमें ये बता रखा है कि जब क्योर होना शुरू हो जाती है तो हम लोगों को ये देखने को मिलता है कि जो जनरल सिम्टम्स हैं वो सबसे पहले इम्प्रूव होते हैं देन द पर्टिकुलर्स, यानी कि जो सिम्टम्स होल बॉडी में पाए जाते हैं, है ना, वो सिम्टम्स है ना पहले मतलब है ना इम्प्रूव होंगे। जैसे कि फीवर है, फीवर एक होल बॉडी में है ना पाया गया, ठीक है, तो इस तरीके से है ना वो उसमें है ना सबसे पहले आराम मिलेगा, है ना, देन द पर्टिकुलर्स, है ना, जैसे कि मान लो पर्टिकुलर सिम्टम्स में बाद में आराम मिलेगा। और पर्टिकुलर सिम्टम्स जैसे कि मान लो हमें है ना और स्टमक में पेन है या लिवर में है ना कुछ प्रॉब्लम होगी, तो वो जो पर्टिकुलर ऑर्गन्स है उसमें हमें थोड़ा सा बाद में आराम मिलता है, ठीक है। तो यानी कि जब क्योर हो रही होती है, क्योर होना शुरू होती है, तो हमारे जो जनरल सिम्टम्स है वो पहले है ना मतलब है ना आराम मिलता है उसमें, देन फिर बाद में हमें मिलता है पर्टिकुलर सिम्टम्स में, ओके। और इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न ये है कि this is the reason why after, और ये जो सॉरी इसमें ये बोल रखा है कि यही वो रीज़न है कि जिसकी वजह से क्या होता है कि जब हम लोग है ना रेमेडी देते हैं, होम्योपैथिक रेमेडी देते हैं ना पेशेंट को, तो जो पेशेंट जो होता है ना, और सबसे पहले क्या होता है, उसको अंदर से अच्छा लगने लगता है, ठीक है। पेशेंट फील बेटर है ना in his inner self in spite the existence of, यानी कि देखो भले ही जब हम लोग होम्योपैथिक, इस पर ये बता रखा है कि जब हम लोग होम्योपैथिक रेमेडी देते हैं तो भले ही है ना पेशेंट के अंदर डिजीज़ है, ठीक है, लेकिन जो है ना पेशेंट अंदर से है ना अच्छा फील करता है। यानी कि मान लो कोई पर्टिकुलर ऑर्गन है वो अभी भी है ना पर्टिकुलर फिजिकल पार्ट जो है वो अभी भी अफेक्टेड है, लेकिन क्या रहता है कि अगर हमने सिमिलर मेडिसिन दी तो सबसे पहले क्या होता है कि उसकी वाइटल फोर्स जो होती है ना वो है ना मतलब वहाँ से डिजीज़ फ्री होती है, ठीक है। जब वो डिजीज़ फ्री होती है तो पेशेंट को है ना अच्छा फील होता है, एंड then फिर जो वाइटल फोर्स फ्री हो चुकी है डिजीज़ से, वो फिर क्या करती है कि जो पर्टिकुलर पार्ट्स हैं उनको भी है ना डिजीज़ फ्री करती है, ठीक है। तो इसी वजह से इसमें कहा गया है कि जब क्योर हो रहा होता है ना तो सबसे पहले जो इनर मैन होता है ना, है ना, वो सबसे पहले फ्री होता है, और जो इसी वजह से क्या होता है जो पेशेंट होता है ना वो फील बेटर करता है इन द इनसाइड, है ना, भले ही उसके जो पर्टिकुलर पार्ट्स हैं या फिजिकल पार्ट्स हैं उनमें डिजीज़ अभी भी बनी हुई है, ठीक। एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे इसमें ये बता रखा है कि आ, मान लीजिए कोई पेशेंट है, उसमें आ, दोनों तरीके की कंप्लेंट्स है, उसको रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स भी हैं और उसको स्किन डिसऑर्डर्स भी हैं, ठीक है, और उसको हमने है ना होम्योपैथिक रेमेडी दी। तो जब हमने होम्योपैथिक रेमेडी दी तो हमने ये चीज़ देखी कि जो रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स थी है ना वो पहले ठीक हो गई, और जो स्किन की जो कंप्लेंट्स थी है ना वो बाद में ठीक हुई। क्यों? क्योंकि ये इस वजह से, क्योंकि जो क्यूरेटिव प्रोसेस है वो स्टार्ट हुआ है from inner respiratory organ to the outer skin, यानी कि जो क्योर होना शुरू हुआ है ना वो अंदर से बाहर होना शुरू हुआ है। जैसे कि हमने पढ़ा था ना, तो अंदर क्या थे हमारे है ना, सबसे पहले हमारे क्या थे लंग्स, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा लंग्स थे है ना, रेस्पिरेटरी पाथवे थे है ना, वो है ना सबसे पहले ठीक हुआ, एंड then फिर है ना बाहर की साइड जो हमारे स्किन के डिसऑर्डर थे है ना वो है ना ठीक हुए, ओके। और नेक्स्ट एग्जांपल दे रखा है कि in a case of rheumatic fever, मतलब मान लीजिए एक रूमेटिक फीवर का केस है, तो उसमें जो जॉइंट पहले अफेक्ट हुए थे है ना, और उसमें यह है जॉइंट्स आर अफेक्टेड फर्स्ट है ना, सॉरी दोबारा से बताता हूँ कि इसमें सेकंड एग्जांपल में ये दे रखा है कि in the case of rheumatic fever, यानी रूमेटिक फीवर के केस में जो जॉइंट्स होते हैं है ना वो सबसे पहले अफेक्ट होते हैं एंड उसके बाद जो है हार्ट अफेक्ट होता है, ठीक है। और जब हम लोग ऐसे केसेस में रेमेडी को है ना देते हैं तो जो क्योर होता है ना वो कार्डिक सिम्टम्स जो है उसमें है ना पहले क्योर होंगे और जॉइंट के सिम्टम्स है ना वो बाद में क्योर होंगे। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि जो क्यूरेटिव प्रोसेस होता है ना वो होता है फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड, ठीक है। और मैं देखो मैं आपको बताता हूँ, जो डिजीज़ होती है, डिजीज़ का मैनिफेस्टेशन होता है हमेशा बाहर से अंदर की तरफ, ठीक है। डिजीज़ का मैनिफेस्टेशन होता है हमेशा बाहर से अंदर की तरफ, है ना। और जो क्योर का होता है, क्योर का मैनिफेस्टेशन होता है हमेशा अंदर से बाहर की तरफ, ठीक। तो इसमें यही चीज़ है ना बताई गई है कि जो डिजीज़ हुआ था उसमें क्या था कि सबसे पहले जो है जॉइंट बाहर की तरफ थे वो अफेक्ट हुए, फिर अंदर की तरफ वाला हार्ट अफेक्ट हुआ। क्यों? क्योंकि डिजीज़ का मैनिफेस्टेशन होता है बाहर से अंदर। और जब क्योर का मैनिफेस्टेशन, क्योर जब हुआ तो क्योर में जो सबसे पहले कार्डियक सिम्टम थे है ना वो पहले ठीक हुए, देन फिर जॉइंट के सिम्टम। क्यों? क्योंकि जो क्योर का मैनिफेस्टेशन होता है वो होता है अंदर से बाहर। ओके, देन थर्ड पॉइंट क्या है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर में? थर्ड पॉइंट है कि from the most important organ to less important organ, यानी कि क्योर जो होगा वो होगा सबसे पहले, uh, सबसे पहले जो क्योर होगा वो होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन का, और देन फिर जो है क्योर होता है लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन का, ठीक है। अब मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो जो क्यूरेटिव प्रोसेस होता है, है ना, वो ऑपोजिट होता है डिजीज़ प्रोसेस के। मैंने अभी बताया था ना कि जो डिजीज़ होती है वो होती है बाहर से अंदर की तरफ, है ना, और जो क्योर का प्रोसेस रहता है वो रहता है अंदर से बाहर की तरफ, ठीक है। तो इसमें वही लिखा हुआ है कि जो डिजीज़ है वो प्रोसीड करती है from less important organ to more important organ, ठीक है। यानी डिजीज़ हमेशा जो होती है सबसे पहले लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन को अफेक्ट करती है, देन फिर मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन को अफेक्ट करती है। लेकिन जो क्योर होती है, क्योर का जो प्रोसेस होता है उसमें, तो क्योर में क्या होता है कि सबसे पहले क्योर होता है मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन और सब बाद में है ना जो है ना क्योर होता है लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन, ठीक है। क्योंकि इसका रीज़न ये है आ, क्योंकि देखो जैसा कि हम लोग है ना जानते हैं कि जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर होते हैं और जो लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन होते हैं वो हमारी बॉडी के आउटर पार्ट्स में रहते हैं, ठीक है। जैसे हार्ट है, लंग्स है, ये है ना इनर पार्ट में रहते हैं, एंड वही एक्सट्रीमिटीज़ वगैरह जो है एंड बाकी चीज़ें भी हैं वो आउटर पार्ट में रहते हैं, ठीक है, लाइक किडनीज एंड ऑल, ठीक है। तो इस कंटेक्स्ट में जो important, in this context the importance of the particular organ, ठीक है। अब देखो हम ये कैसे डिसाइड करेंगे कि है ना कि कौन सा ऑर्गन जो होता है लेस इंपॉर्टेंट है, कौन सा ऑर्गन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भाई हमारे लिए तो सारे ऑर्गन इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम लोग है ना डिटरमाइन इस चीज़ से करेंगे कि कौन से ऑर्गन के बिना हमारी लाइफ नहीं चल सकती। इस बेसिस पे हम लोग है ना लेस इंपॉर्टेंट और मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन को चूज करेंगे। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल में इसमें दे रखा है कि a patient with complaint of both respiratory, एक पेशेंट है जिसको रेस्पिरेटरी और स्किन डिसऑर्डर दोनों हैं, ठीक है, उसने होम्योपैथिक रेमेडी ली। तो हमने क्या देखा कि जो रेस्पिरेटरी कंप्लेन थी वो सबसे पहले ख़त्म हुई और जो स्किन की कंप्लेन थी वो बाद में ख़त्म हुई। ऐसा क्यों? ऐसा इस वजह से कि जो क्यूरेटिव प्रोसेस था उसमें मोर इंपॉर्टेंट क्या थे, उसने देखा कि मोर इंपॉर्टेंट थे लंग्स, ठीक है, तो मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन पहले ठीक हुआ यानी रेस्पिरेटरी वाला, और लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो था वो था स्किन, है ना, वो बाद में है ना ठीक हुआ। क्यों? क्योंकि भाई बिना लंग्स के लाइफ ज़्यादा थ्रेटन है as compare to skin. Okay, second वहाँ पे एग्जांपल में क्या है, सेकंड एग्जांपल में ये है कि रूमेटिक फीवर का मान लीजिए एक केस है, तो अगर रूमेटिक फीवर के केस में जब हम रेमेडी है ना देते हैं तो जो कार्डिक सिम्टम्स थे है ना वो पहले ठीक हुए और जॉइंट सिम्टम्स जो थे वो बाद में ठीक हुए। ऐसा इस वजह से क्योंकि जो क्योर होती है ना वो मोर इंपॉर्टेंट ऑर्गन को पहले ठीक करती है, यानी कि हार्ट को, और लेस इंपॉर्टेंट ऑर्गन को बाद में ठीक करती है, यानी कि जॉइंट्स को। ओके, तो इन दोनों ही केसेस में जो इम्पोर्टेंस जो दी गई थी वो इस चीज़ पे दी गई थी कि जो लाइफ के लिए आ, कौन सा ऑर्गन जो है वाइटल रोल प्ले कर रहा है, ठीक है, इस बेसिस पे। देन जो है इसमें पॉइंट नंबर फोर है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर का, वो ये है कि क्योर होती है in the reverse order of the appearance of symptom, यानी कि क्योर हमेशा होती है कि जो सिम्टम्स है ना पहले आया है वो सबसे बाद में ठीक होगा और जो सबसे बाद में आया वो सबसे पहले ठीक होगा। इसका रीज़न अब हम इसमें देखेंगे, ठीक है। देखो ये प्रोसेस जो होता है वो this process is very true in case of chronic. देखो ये चीज़ जो है रिवर्स ऑर्डर वाली, ये चीज़ हमें क्रॉनिक केसेस में हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि देखो होता क्या है कि जो past history of the patient अगर आप लेंगे तो उससे हमें ये चीज़ है ना पता चलेगी कि पेशेंट बहुत सारी डिजीजेस से सफ़र किया हुआ है अपनी है ना पास्ट लाइफ में, ठीक है। ये चीज़ हमें कहाँ से पता चलेगी? ये चीज़ हमें पता लगेगी या ना केस टेकिंग से, ठीक है। तो अब क्या करेगा कि जो फिजिशियन क्या करेगा कि जितनी भी उसको पहले डिजीजेस हुई है ना वो उनको एक ऑर्डर में है ना अरेंज करेगा, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में। तभी तो हम लोग केस टेकिंग में क्या करते हैं कि सबसे उसे पूछते हैं कि इससे पहले आपको कोई बीमारी हुई थी, इससे पहले आपको मान लीजिए कुछ मलेरिया, टाइफाइड है ना, रेप, डॉग बाइट या कुछ भी ऐसा हुआ, तो जो भी उसको पहले डिजीजेस हुई होंगी है ना, तो हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले उसको क्रोनोलॉजिकल मैनर में है ना अरेंज करते हैं कि पहले ये डिजीज़ हुई थी, फिर उसके बाद ये हुआ, फिर इसके बाद ये हुआ, फिर इसके बाद ये हुआ, एंड फाइनली अभी जो पेशेंट लेके आए ये है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है कि जब हम लोग है ना पेशेंट को क्यूरेटिव रेमेडी देते हैं है ना, तो हम लोग ये देखते हैं कि सिम्टम हो रहे हैं ना, है ना, वो रिवर्स ऑर्डर में है ना मतलब अपेयर हो रहे हैं। मतलब थोड़ा मैं इसको समझाता हूँ कि यानी कि जब हम लोगों ने अगर एकदम परफेक्ट सिमिलर मेडिसिन दी है तो हम लोग ये देखते हैं कि जो उसके पहले वाले सिम्टम्स जो थे ना वो भी है ना वापस आ गए हैं, वो भी वापस आ रहे हैं एक एक करके। मतलब यानी जिस जिस ऑर्डर में उसको बीमारियाँ होती जा रही थी है ना, उस उस ऑर्डर में है ना पुरानी बीमारियाँ उस उस ऑर्डर में है ना उसके सिम्टम्स वापस से निकलते आ रहे हैं, वापस आते जा रहे हैं। इसका मतलब जो पेशेंट को सबसे पेशेंट की लाइफ में जो दिक्कत उसको सबसे पहले हुई थी, जो डिजीज़ उसको सबसे पहले हुई थी है ना, उसके सिम्टम्स है ना फिर से है ना निकल के आ रहे हैं। और फिर क्या होगा कि जो सिम्टम वही होगा कि जो सिम्टम जो पेशेंट को जो डिजीज़ पहले हुई थी उसके जो सिम्टम्स थे वो सबसे पहले है ना डिसअपेयर होंगे है ना, और लास्ट में वो डिसअपेयर होंगे जो कि बिल्कुल हाल में हुए हैं, ठीक है।
वही है इसका मतलब कि the that means the symptom of the disease that appeared first in the patient life will be the last one to disappear. Okay, और जो सिम्टम है ना सबसे लास्ट में आए हैं यानी रिसेंट के सिम्टम है वो सबसे पहले ख़त्म होंगे। ओके, आगे इसमें दे रखा है कि अगर आप पेशेंट की हिस्ट्री लेंगे, है ना, मान लीजिए एक एग्जांपल के तौर पे कि अगर आप पेशेंट की हिस्ट्री ले रहे हैं तो ये हमने देखा कि पेशेंट जो है ओजी इची स्किन से सब स्किन इरप्शन से सफ़र कर रहा है पिछले बीस साल से, ठीक है। उसको कॉन्स्टिपेशन भी रहता है, उसको ब्लीडिंग हीमोरॉइड्स भी हैं और पिछले पाँच साल से उसको ब्रोंकियल अस्थमा और ड्राई कफ और ब्रेथलेसनेस भी है दो साल से, ठीक है। और ठीक है, मतलब यानी कि हमने ये देखा कि पेशेंट को बहुत सारी बीमारियां हैं, ठीक है। पिछले बीस साल से उसको स्किन की डिजीज़ थी, है ना, फिर उसके बाद पिछले पाँच साल से उसको कॉन्स्टिपेशन वगैरह वगैरह भी था, ठीक है, और पिछले दो साल से उसको अस्थमा भी है, ठीक है। तो अगर ऐसे केस में हम लोगों ने यार सिमिलम रेमेडी दी तो क्या होगा, ये सिमिलम रेमेडी वो सिम्टम्स को जो सबसे बाद में इसको क्या हुआ था, सबसे बाद में इसको ब्रोंकियल अस्थमा देखने को मिला था, ठीक है। तो सबसे पहले क्या ठीक होगा, सबसे पहले ठीक होगा इसका ब्रोंकियल अस्थमा, ठीक है, यानी कि सबसे पहले इसके ब्रोंकियल अस्थमा के ना सिम्टम्स जाएंगे, है ना, फिर उसके बाद जो हीमोरॉइड्स के सिम्टम जाएंगे, एंड फाइनली जो स्किन इरप्शन इसका सबसे पुराने सिम्टम्स थे, है ना, सबसे बाद में है ना वो जाएंगे, ठीक है। तो यही था कि in the reverse order of their appearance, है ना, कि वो जो होता है वो होता है in the reverse order of their appearance, okay. और आगे क्या है कि this process is a important indication, और ये जो प्रोसेस है ये एक इंपॉर्टेंट इंडिकेशन है कि जो हमने रेमेडी दी है वो ना ही सिर्फ है ना होम्योपैथिकली है ना करेक्ट है, है ना, बल्कि है ना वो पेशेंट को क्योर भी कर रही है in the rapid gentle and permanent manner में, यानी कि एक हाईएस्ट आइडियल क्योर तरफ जा रही है, ठीक है। और एक्सपीरियंस हमें ये बताता है कि अगर हम लोग एकदम सही क्यूरेटिव रेमेडी देते हैं तो कुछ ओल्ड सिम्टम जो कि है ना पेशेंट की लाइफ में जो है ना उसने सप्रेस किए थे वो भी है ना मतलब है ना आपको दोबारा देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। और, और वो भी कैसे देखने को मिलेंगे, this happens in the order of their appearance, यानी कि जिस क्रम में है ना उसको पहले बीमारियां हुई थी उसी क्रम में है ना सिम्टम्स आपको एक एक करके वापस देखने को मिलेंगे, ठीक है। और ये एक अच्छा इंडिकेशन है, ये एक गुड इंडिकेशन है, और ये बताता है हमें कि जो हमने पेशेंट को रेमेडी दी है वो पेशेंट को क्योर कर रही है, ठीक है। अब हम इसको समराइज़ करें तो इसमें ये है कि ये जो चार स्टेप हैं ये है ना, अगर हम इनको एक सिंगल यूनिट में लें, है ना, हाँ, तो फिर है ना हमें ये पता चलता है कि जो हमने रेमेडी जो उसको दी है वो एकदम सही रेमेडी थी, है ना। और ये जो है if the symptoms are following the, हाँ, और अगर ये जो सिम्टम्स हैं वो law of direction of cure को फॉलो कर रहे हैं, यानी कि Hering's law of क्योर को फॉलो कर रहे हैं, तो इससे फिजिशियन को भी है ना ये चीज़ है ना पता लग जाती है कि भाई है ना अब जो है पेशेंट ठीक हो जाएगा, है ना। और ये भी है कि फिजिशियन जो है आगे प्रोग्नोसिस ऑफ द केस को भी है ना प्रिडिक्ट करने में हेल्प मिलती है, यानी कि है ना कि ये जो प्रोग्नोसिस का मतलब ये होता है कि अब ये डिजीज़ जो है किस डायरेक्शन में जाएगी, ओके, या आगे इसका क्या होगा, ठीक है। तो आगे एक पॉइंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि as soon as the symptom start following the Hering law of cure, further repetition of the medicine has to be stopped. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना कि जैसे ही सिम, जो सिम्टम्स हैं वो हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर को फॉलो करने लग जाते हैं, ये चारों points Hering law of cure के फॉलो करने लग जाते हैं, उसी टाइम पे हमें क्या करना चाहिए, उसी टाइम पे हमें रिपीटिशन ऑफ मेडिसिन जो होता है ना उसको वहीं पे ही स्टॉप कर देना चाहिए, ठीक है, और फिर हमें एसएल चलानी चाहिए, ओके। तो ये था proper Hering law of cure के बारे में, ठीक है। एंड देन मैं बस आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यू ज़रूर दीजिएगा। एंड अगर इस लेक्चर के बावजूद भी आपके कोई डाउट्स हैं तो फिर आप जो है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या फिर जो है मेरा जो टेलीग्राम चैनल है the HOMEO MEDICOS, आप मुझे उसमें बता सकते हैं। Okay, so thank you.